हेलो स्टूडेंट, मैं GUDDU SIR आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूँ। चलिए आज जो है बीएससी पार्ट वन जो है यहाँ पर लेकर आया हूँ। और ठीक है, ये जो मैं बना रहा हूँ क्वेश्चन, ये dr.vinodkumar की बुक है, ये बुक है आपका, देख सकते हैं आप इसको। ठीक है, इसी बुक से बना रहा हूँ। और अब डेली के डेली जो है एक जो है एक दो क्वेश्चन जो है या ज़्यादा भी क्वेश्चन हो सकते हैं, डेली के डेली विनोद कुमार के बुक से आपको क्वेश्चन मैं बनाता रहूँगा। ठीक है, तो 9.1 स्टार्ट किया हूँ, जिसका ये फर्स्ट क्वेश्चन है। ठीक है, और एक चीज़ यहाँ पर बच्चों ध्यान दीजिएगा, इसमें क्या पूछ रहा है, डेबा यू अपान डेबा एक्स भी पूछ रहा है, डेबा यू अपान डेबा वाई भी पूछ रहा है। ठीक है, सबसे पहली बात एक चीज़ आप समझ लीजिएगा, ये हमारा Partial Differential Equation है। ठीक है, क्योंकि जहाँ पर एक से ज़्यादा रिस्पेक्ट में हम किसी चीज़ का डिफरेंशिएशन करते हैं वो हमारा जो है पार्शियल में ही चला जाता है। जिसे एक ही रिस्पेक्ट में किसी चीज़ को क्या करना हो, डिफरेंशिएट करना हो, तो वो हमारा ऑर्डिनरी में रहता है। बहरहाल यहाँ पर पार्शियल है। एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जैसे यहाँ पर क्या होता है कि जैसे हम यक्स के रिस्पेक्ट में हम यहाँ पर डिफरेंशिएशन करते हैं तो वाई हमारा कांस्टेंट की तरह काम अब ट्रीट होता है, और अगर वाई के रिस्पेक्ट में हम यहाँ पर डिफरेंशिएशन करते हैं तो x हमारा क्या हो जाता है, कांस्टेंट की तरह हमारा वर्क करता है। जैसे कि यहाँ यहाँ पर हम लगाएँगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। जैसे यही हमारा क्वेश्चन है, इसमें पूछ रहा है पहले डेबा यू अपान डेबा एक्स की वैल्यू पूछ रहा है। ठीक है, ये साइन डेबा की है। ठीक है, तो यहाँ पर x के रिस्पेक्ट में इसका डिफरेंशिएशन करना है, तो आप क्या लिखोगे, आप इसको डिफरेंशिएशन कर दीजिए, तो क्या आ जाएगा, डेबा यू अपान क्या लिखेंगे, डेबा एक्स। तो यहाँ पर क्या होगा, डेबा यू आप चाहो तो यहाँ लगा भी सकते हो, ठीक है, डेबा अपान डेबा एक्स। ठीक है, एक्स के रिस्पेक्ट में आपको इसको जो है क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है स्टूडेंट्स। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि एक्स के रिस्पेक्ट में जैसे होगा तो ये आपका एज अ ट्रीट करेगा कैसा, कांस्टेंट की तरह करेगा। तो देखिए आपको जैसा कि पता है, आपने इंटर में भी पढ़ा है कि जैसे लॉग लिखा है तो लॉग के बाद जो लिखा होता है वो कहाँ चलाता है, अपॉन में चलाता है। ठीक है, आपने यही पढ़ा है, तो वन अपॉन क्या हो जाएगा, x square plus y square हो गया। ठीक है, आप किसका करोगे बताओ, आप अंदर जो है इसके ब्रैकेट के अंदर वाले करोगे। ठीक है, तो यहाँ भी लिखोगे डेबा पान डेबा एक्स लिख दोगे, और यहाँ पर है x square plus y square. तो स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपका x square plus y square तो आपका है ही है। ठीक है, जब एक्स स्क्वायर का करोगे, क्योंकि यहाँ पर एक्स है तो एक्स स्क्वायर के इसमें करोगे तो ये आपका हो जाएगा टू एक्स, ये पावर आगे आ जाता है और जितना पावर होता है उसमें से एक घट जाता है, तो टू था तो टू में से वन जाएगा तो क्या बचेगा, वन बचेगा। अब ये कांस्टेंट की तरह ट्रीट होगा तो ये जीरो हो गया। तो कहने का तात्पर्य हुआ कि आपका जो आंसर आएगा two x upon x square plus y square, ये आ जाएगा, ये आपका आंसर हो गया। लेकिन स्टूडेंट अगर यही क्वेश्चन अगर जैसे अब नेक्स्ट इसी में और भी पूछ रहा है कि y के रिस्पेक्ट में इसका जो है मतलब किसमें डेबा यू अपान डेबा वाई पूछ रहा था, तो फिर से इसको मैं यहाँ लिख ले रहा हूँ। ठीक है, क्या लिख रहा हूँ, u equal to log e और यहाँ पर लिखा x square plus y square लिखा है। तो स्टूडेंट यहाँ पर भी वही काम करने वाला हूं जो काम हमने आपको बताया। क्या करेंगे आपकी बार देखिए, इसको डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू वाई, तो क्या आ जाएगा डेबा यू अपान डेबा वाई। तो बच्चों यहां पर डेबा अपान डेबा वाई हो गया। अब यहाँ पर लिखा लॉग ई और यहाँ पर लिखा x square plus y square लिखा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कुछ नहीं करते हैं, बस वही सिंपल सा काम है, बहुत ज्यादा काम यहाँ पर नहीं है। देखिए जैसे यहाँ पर y लिखा हुआ है तो मतलब हम इसको y के रिस्पेक्ट में यहाँ पर डिफ्रेंसिएशन होगा, लेकिन जो x आपका लिखा है वो एज अ कांस्टेंट की तरह ट्रीट करेगा। जब कांस्टेंट का मतलब आप समझिए पहले, जैसे लॉग का करोगे, ठीक है, तो आपको तो पता है कि लॉग के बाद जो रहता है वो कहाँ आ जाएगा, अपॉन में आ जाएगा, क्योंकि फार्मूला अपने इंटर में पढ़ा भी होगा कि log d upon d x log x बराबर आपका होता है वन अपॉन एक्स, तो उसके थ्रू हमने इसको लिख दिया, ठीक है। आप किसका डिफ्रेंसिएशन होगा बताइए, अब इसका आप करोगे किसका, तो यहां लिखोगे डेबा अपॉन डेबा वाई और किसका करोगे x square plus y square के, ठीक है। लेकिन आप यहां पर ध्यान दीजिएगा, x square plus y square तो है, इससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहां पर बेटा यहां पर ध्यान दीजिए x आपका एज अ कांस्टेंट, क्योंकि y के रिस्पेक्ट में आप कर रहे हो, तो हमने आपको बताया है कि जब y के रिस्पेक्ट में काम करोगे तो x आपका कांस्टेंट हो जाता है, और x के रिस्पेक्ट में काम करते हो तो y आपका जीरो मतलब कांस्टेंट हो जाता है। तो यहाँ y के रिस्पेक्ट में काम हो रहा मतलब हो रहा है डिफ्रेंसिएशन, तो x आपका जीरो हो जाएगा, मतलब x का जब डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो जीरो होगा, क्योंकि ये कांस्टेंट की तरह जो है यहाँ पर हम इसको ट्रीट करना है। और यहाँ वाई स्क्वायर का जब करेंगे तो यहाँ टू वाई हो गया, तो इस हिसाब से यहाँ पर क्या हो जाएगा two y upon x square plus y square, तो ये आपका आंसर हो गया। तो स्टूडेंट आपका जो ये फर्स्ट क्वेश्चन है कंप्लीट हो गया। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये अच्छे समझ में आ गया होगा। और अगर समझ में आ गया तो प्लीज चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को अवश्य दबाइए। और अगर आपके पास कोई क्वेश्चन जो है पार्शियल का, अगर इस समय चूंकि पार्शियल पढ़ा रहे हैं तो पार्शियल से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप इनबॉक्स में या कैसे भी, ठीक है, या हमारे व्हाट्सअप नंबर पर कैसे भी करके आप उसको मुझे दे सकते हो, मैं उसका जो है सोल्यूशन करके आपको तुरंत ही जो है कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट डे आपको उसका सोल्यूशन मैं आपको दे दूँ। Thank you.